नमस्कार दोस्तों, देश दुनिया की जानकारी को लेकर आज रोज की तरह आज भी हम आपके लिए लाए हैं रोचक और महत्वपूर्ण जानकारियों का पिटारा, जो आपको कम से कम समय में देश दुनिया में क्या हो रहा है उससे रूबरू करा देता है। तो आपका बिल्कुल भी समय न खराब करते हुए हम शुरू करते हैं आज की खास खबरों को। तो हमारी आज की पहली खास खबर है, इकतीस लाख के पार पहुंचा संक्रमितों का आंकड़ा, तीन हज़ार आठ सौ सड़सठ लोगों की मौत। देश में कोरोना का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के रिकॉर्ड छह हज़ार सात सौ सड़सठ मामले सामने आए हैं। इस दौरान एक सौ सैंतालीस लोगों की मौत भी हुई है। इस बीच देश में कोरोना के मामले बढ़कर एक दशमलव इकतीस लाख के पार चले गए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार रविवार 24 मई सुबह 8 बजे तक देश में कोरोना के कुल एक लाख इकतीस हज़ार आठ सौ अड़सठ मामले सामने आ चुके हैं। वहीं कोरोना से मौत का आंकड़ा भी बढ़कर तीन हज़ार आठ सौ सड़सठ तक पहुंच गया है। देश में कोरोना के फिलहाल तिहत्तर हज़ार पाँच सौ सात पॉजिटिव केस हैं। वहीं चौवन हज़ार चार सौ इकतालीस मरीज ठीक होकर अस्पतालों से डिस्चार्ज हो गए हैं। इतना तय है कि आने वाले दिनों में मामले बढ़ेंगे और इन्हें रोकने की चुनौती भी कई गुना बढ़ेगी। कोरोना से लड़ने और उससे बचने के लिए भारत ने मजबूत इच्छा शक्ति दिखाई। शुरुआत में इसके परिणाम भी बेहतर रहे। पहली बार मार्च में तीन सप्ताह के लॉकडाउन का फैसला बेहतर साबित हुआ, लेकिन लंबे लॉकडाउन से कामगारों का सब्र जवाब देने लगा। लाखों मजदूरों के वापस घर लौटने से कोरोना की महामारी रोकने की चुनौतियां बढ़ गई हैं। जिस तरह दिनों दिन मामले बढ़ रहे हैं, वह आने वाले दिनों की चुनौतियों को रेखांकित कर रहे हैं। बड़े शहरों व दूसरे राज्यों से वापस लौटे कामगारों को बेहतर संस्थागत क्वारंटाइन और जांच की सुविधा उपलब्ध करानी होगी। इससे अब भी गांवों में संक्रमण फैलने से रोका जा सकता है, लेकिन इतना तय है कि आने वाले दिनों में मामले बढ़ेंगे। चक्रवात अम्फान के बाद देश में इन इलाकों में अब चलेगी भीषण लू। पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में अम्फान चक्रवात का कहर थमने के बाद भारत के दूसरे अधिकांश हिस्सों में प्रचंड गर्मी का प्रकोप देखा जा रहा है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने चेतावनी दी है कि राजस्थान और मध्य प्रदेश में अगले पाँच दिनों तक लू का प्रकोप जारी रहेगा। जारी अलर्ट में कहा गया है कि अगले 24 घंटे में पश्चिमी राजस्थान के कुछ इलाके भीषण लू की चपेट में आ सकते हैं। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को बम से उड़ाने की धमकी, पुलिस की उड़ी नींद, लखनऊ में FIR दर्ज। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बम से उड़ाने की धमकी मिली है।
धमकी भरा यह संदेश यूपी पुलिस के 112 के हेल्प डेस्क के व्हाट्सएप नंबर पर 21 मई की रात 12:35 बजे आया। इस मैसेज को भेजने वाले ने सीएम योगी को एक विशेष समुदाय के लिए खतरा बताया है। इस मामले में लखनऊ के गौतमी नगर पुलिस स्टेशन में FIR दर्ज की गई। पुलिस की कई टीमें संदेश भेजने वाले की तलाश में जुटी हैं। डीजीपी मुख्यालय से सभी जिलों की पुलिस को अलर्ट किया गया है। लखनऊ के पुलिस कमिश्नर सुजीत कुमार पांडे के पर्यवेक्षण में जांच कराई जा रही है। एसटीएफ की एक टीम को मुंबई भी भेजा गया है। 24 मई से शुरू होगा आईपीएल का धूम धड़ाका। छह दिन में देखिए 12 फाइनल मुकाबले। भारत में अप्रैल और मई का महीना क्रिकेट के रोमांच से भरा होता है, क्योंकि बीते 12 साल में इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल के ज़रिए ऐसा होता चला आ रहा था। आईपीएल ज़्यादातर मौक़ों पर अप्रैल और मई में होता है। यही कारण था कि आईपीएल के तेरहवें सीज़न का फाइनल भी 24 मई 2020 को खेला जाना था, लेकिन कोरोना वायरस ने सब तहस नहस कर दिया और क्रिकेट की दुनिया पर ब्रेक लगा गया। पिता को पीछे बैठाकर 1200 किलोमीटर साइकिल चलाने वाली ज्योति की इवांका ट्रंप ने की तारीफ, कही ये बात। लॉकडाउन में गुरुग्राम से पिता को साइकिल पर बैठाकर 1200 किलोमीटर की दूरी तय कर दरभंगा, बिहार पहुँचने ज्योति की इस समय खूब चर्चा हो रही है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की बेटी इवांका ट्रंप ने ट्वीट कर ज्योति की तारीफ की है। इवांका ने ट्वीट कर कहा कि 15 साल की ज्योति कुमारी ने अपने जख्मी पिता को साइकिल से सात दिनों में 1200 किलोमीटर दूरी तय करके अपने गांव ले गई। इवांका ने आगे लिखा कि सहन शक्ति और प्यार की इस वीरगाथा ने भारतीय लोगों और साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का ध्यान अपनी ओर खींचा है। प्रवासी मजदूरों को लेकर मुंबई से गोरखपुर जाने वाली ट्रेन पहुंच गई ओडिशा। भारतीय रेलवे भी हुआ हैरान। कोरोना संकट काल में लॉकडाउन के चलते देश के विभिन्न शहरों में फंसे प्रवासी श्रमिकों को उनके घरों तक पहुंचाने के लिए शुरू की गई श्रमिक ट्रेनें भी उनके लिए मुसीबत का सबब बन गई हैं। श्रमिक स्पेशल न सिर्फ देरी से चल रही हैं, बल्कि रास्ता भी भटक रही हैं। इन विशेषण ट्रेनों की दशा और दिशा दोनों ही बिगड़ी दिखाई दे रही है। गंतव्य तक पहुंचने में चार चार दिन का समय लग रहा है। खान पान की व्यवस्था भी दुरुस्त नहीं होने की वजह से बच्चों से लेकर बड़ों तक को बूंद बूंद पानी को तरसना पड़ रहा है। रेलवे की चुस्ती का आलम यह है कि पश्चिम रेलवे के मुंबई स्थित वसई रोड स्टेशन से 21 मई की शाम 7:20 बजे श्रमिक स्पेशल ट्रेन गोरखपुर के लिए रवाना हुई, लेकिन यह ट्रेन गोरखपुर के बजाय 23 मई को दोपहर ओडिशा के राउरकेला होते हुए झारखंड के गिरिडीह पहुंच गई।
रूस में 24 घंटों में 9,434 मामले, तीन दशमलव पैंतीस लाख के पार संक्रमितों का आंकड़ा। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। दुनिया में संक्रमितों का कुल आंकड़ा बावन लाख को पार कर गया है। जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के मुताबिक दुनिया भर में फिलहाल कोरोना वायरस के बावन लाख पाँच हज़ार सात सौ तीन मामले आ चुके हैं। वहीं इससे मरने वालों का आंकड़ा तीन लाख अड़तीस हज़ार नवासी तक पहुंच गया है। कोरोना से अब तक दुनिया भर में बीस लाख तिरालीस हज़ार छः सौ अड़तालीस लोग ठीक हो चुके हैं। अफगानिस्तान में ईद के दौरान रहेगी शांति, तालिबान ने तीन दिवसीय युद्ध विराम को ऐलान किया। तालिबान ने शनिवार को ईद उल फितर के मौके पर अफगानिस्तान में तीन दिन के संघर्ष विराम की घोषणा की है। टोलो न्यूज़ की रिपोर्ट के अनुसार समूह के प्रवक्ता जबीहुल्लाह मुजाहिदीन द्वारा ट्विटर पर जारी एक बयान में कहा गया कि तालिबान अपने दुश्मन बलों पर कोई भी हमला नहीं करेगा, लेकिन संभावित खतरों के लिए अपने बचाव का अधिकार बनाए रखेगा। चीन में फिर से आए कोरोना के उनचालीस नए मामले, वुहान हुबेई में संक्रमण। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के मुताबिक दुनिया भर में कोरोना वायरस के अब तक तिरपन लाख से अधिक मामले सामने आ चुके हैं। ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक अभी दुनिया भर में कोरोना के कुल तिरपन लाख नौ हज़ार चार सौ चालीस मामले सामने आ चुके हैं। वहीं कुल तीन लाख से अधिक लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। दुनिया में अमेरिका में कोरोना वायरस के सबसे ज़्यादा सोलह लाख से अधिक मामले सामने आए हैं। पापुआ न्यू गिनी के पूर्व प्रधानमंत्री भ्रष्टाचार के आरोपों में गिरफ्तार। पोर पापुआ न्यू गिनी के पूर्व प्रधानमंत्री को इसराइल से दो जनरेटर की खरीद से जुड़े कथित दुरुपयोग और भ्रष्टाचार पर सवाल उठाने के लिए गिरफ्तार किया गया है। पीटर ओनील को शनिवार को पोर्ट मोरेस्बी के जैक्सन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पुलिस ने ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया से वापस उड़ान भरने के बाद गिरफ्तार किया था, जहां वह कोरोना वायरस कोविड 19 लॉकडाउन के कारण फंसे हुए थे। कराची जेल में 300 कैदी संक्रमित, जेल के 20 स्टाफ भी कोरोना पॉजिटिव। पाकिस्तान में सभी उपायों के बावजूद कोरोना वायरस के मामलों में तेजी से इजाफा हो रहा है। देश में संक्रमित लोगों की संख्या बावन हजार को पार कर गई है। इस बीच कराची की सेंट्रल जेल में तमाम उपाय अपनाए जाने के बावजूद करीब 300 कैदी कोरोना की चपेट में आ गए हैं। इसके अलावा जेल के 20 स्टाफ भी संक्रमित हो चुके हैं। व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव ने ट्रंप का बैंक विवरण और दान की राशि को किया सार्वजनिक। व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव काइले मैकनी ने गलती से राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के निजी बैंक खाते और रूटिंग नंबरों को सार्वजनिक कर दिया। डेली मेल की रिपोर्ट के अनुसार एक प्रेस ब्रीफिंग में मैकनी ने बताया कि राष्ट्रपति ने स्वास्थ्य और मानव सेवा विभाग यानी एचएचएस को अपनी 2020 की कमाई से एक लाख डॉलर या लगभग छिहत्तर लाख रुपए दान दिया। कोरोना वायरस से बचाव और मुकाबला करने के लिए किए जा रहे प्रयासों का समर्थन करने के लिए राष्ट्रपति ने यह दान दिया।
सीएम शिवराज सिंह चौहान का दावा, इक्यावन फ़ीसदी पहुँची मध्य प्रदेश में कोरोना की रिकवरी दर। मध्य प्रदेश 6000 से ज़्यादा कोरोना वायरस के मामलों के साथ सबसे ज़्यादा प्रभावित राज्यों की सूची में छठे स्थान पर है। इस बीच मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दावा करते हुए कहा कि मध्य प्रदेश में जानलेवा महामारी से प्रभावित रोगियों के ठीक होने दर इक्यावन प्रतिशत तक पहुँच गई है। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस से संक्रमित रोगियों के उपचार के लिए राज्य में बेहतर व्यवस्था सुनिश्चित की जा रही है और बड़ी संख्या में फीवर क्लिनिक ने भी राज्य में काम करना शुरू कर दिया है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा, प्रदेश में कोरोना संक्रमण रोकने में भाजपा सरकार असफल। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने शनिवार को जारी बयान में कहा कि संकट काल में भाजपा सरकार की कार्यप्रणाली की कीमत लोगों को अपने जानमाल से चुकानी पड़ रही है। सत्ता में बैठे भाजपाई अपनी संकीर्ण मानसिकता के साथ बेबस मजदूरों के मामले में भी चुनावी स्वार्थ साधने में लगे हैं। जनता की निगाहों में भाजपाई राहत और सेवा का सच सामने आने से बौखलाए मुख्यमंत्री अब विपक्ष की आलोचना का झूठा सहारा ले रहे हैं। भाजपा के ताइवान प्रेस से तिलमिलाया ड्रैगन, चीन के विदेश मंत्रालय ने कही यह बात। सत्तारूढ़ भाजपा द्वारा ताइवान की लोकतांत्रिक रूप से चुनी गई सरकार को समर्थन देने के लिए तिलमिलाए चीनी कम्युनिस्ट पार्टी सीसीपी के शासन ने भारत को इस तरह के कृत्यों से बचने को कहा है। भाजपा के दो सांसदों मीनाक्षी लेखी और राहुल कस्वान ने ताइवान की नव निर्वाचित राष्ट्रपति त्साई इंगवेन के शपथ ग्रहण समारोह में वर्चुअली भाग लिया और उन्हें बधाई दी। साई और अपने दूसरे कार्यकाल के लिए शपथ दिलाई गई थी। विज्ञापन में सिक्किम को अलग दिखाने पर विवाद, एलजी ने अधिकारी को दिया बर्खास्त करने का आदेश। दिल्ली सरकार के एक विज्ञापन को लेकर उठे विवाद के बाद उपराज्यपाल ने त्वरित एक्शन लेते हुए एक सीनियर अधिकारी को तुरंत बर्खास्त कर दिया। बता दें कि एलजी ने अपने आदेश में यह कहा है कि यह विज्ञापन भारत की क्षेत्रीय अखंडता का अनादर करता है। एलजी ने बताया कि कुछ पड़ोसी देशों की तर्ज पर सिक्किम का इस विज्ञापन में गलत संदर्भ दिया गया है। इस कारण इस मामले में त्वरित कार्रवाई करने का आदेश दिया गया है। ऐसे काम के लिए जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई जाती है। इसके साथ ही आपत्तिजनक विज्ञापन को वापस लेने के लिए तुरंत निर्देश भी दिए गए हैं। सीतारमण ने कहा, कोविड 19 की चाल पर निर्भर करेगी अगले आर्थिक पैकेज की जरूरत। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने शनिवार को कहा कि अर्थव्यवस्था को गति देने के लिए भविष्य में कोई भी आर्थिक पैकेज इस बात पर निर्भर करेगा कि कोविड 19 की चाल क्या रहती है। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई द्वारा चालू वित्त वर्ष में नकारात्मक विकास दर का आदेश जताने के बारे में वित्त मंत्री का कहना था कि अभी निश्चित तौर पर इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। इसकी वजह यह है कि अभी किसी को पता नहीं है कि कोरोना संकट पूरी तरह खत्म होने में कितना वक्त लगने वाला है।
लद्दाख और गलवान घाटी मुद्दे पर हुई पाँच दौर की वार्ता, फिर भी नहीं घटा भारत चीन के बीच तनाव। भारत और चीन की सेना के बीच इस सप्ताह कम से कम पाँच दौर की वार्ता हो चुकी है। इसके बाद भी लद्दाख में पांगोंग त्सो झील और गलवान घाटी के मुद्दे पर तनाव कम नहीं हो पाया है। विवादित सीमा क्षेत्र में दोनों पक्षों का आक्रामक रुख बराबर है। सरकारी सूत्रों ने शुक्रवार को इस आशय की जानकारी दी। लद्दाख में पांगोंग त्सो झील और गलवान घाटी में चीन के दबाव के जवाब में भारतीय सेना ने भी वैसा ही रुख अपना रखा है। भाजपा नेताओं के खाते में पहुँची न्याय राशि को लेकर छत्तीसगढ़ में गरमाई सियासत। छत्तीसगढ़ में किसानों को धान के अंतर की राशि देने के लिए शुरू की गई राजीव गांधी किसान न्याय योजना में पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह, नेता प्रतिपक्ष धर्मलाल कौशिक सहित दर्जनों भाजपा नेताओं के खाते में राशि पहुँची है। कांग्रेस ने अपने आधिकारिक ट्विटर पर सूची जारी की। इसमें लिखा, कांग्रेस पार्टी सभी के साथ न्याय कर रही है, इस पर सियासत गर्मा गई है। निवेश रणनीति की तरह है किसी महामारी से निपटना, मुश्किल वक्त के लिए बचत, शुरू में ही नियंत्रण है मंत्र। हर समाज में दादी नानियों के किस्से और नसीहतें सदियों से पीढ़ियों को मुसीबतों से निपटने के सरल और सहज मंत्र देती रही हैं। लेबनानी अमेरिकी सांख्यिकी गणितज्ञ, शेयर बाजारों के जानकार और चिंतक नासिम निकोलस तालेब के मुताबिक उनमें से बेहद मशहूर नसीहत यह है कि हर किसी को मुसीबत के वक्त के लिए कुछ रकम बचाकर रखनी चाहिए। हालाँकि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दुनिया भर के देशों ने इसे करीब करीब भुला दिया और समकालीन अर्थशास्त्रियों की सुनते हुए जमकर कर्ज लिया। इससे बुरे वक्त के लिए उनकी तैयारियों पर गंभीर असर पड़ता दिखा है। टर्म इंश्योरेंस लेना है तो मत करिए देरी, मृत्यु दर बढ़ने की आशंका से इतने महँगे हो सकते हैं टर्म प्लान। लाइफ इंश्योरेंस कंपनियाँ टर्म इंश्योरेंस की कीमत अगले दो तीन महीने में 20 से 40 फीसदी तक बढ़ा सकती है। कुछ कंपनियाँ पिछले एक माह में टर्म इंश्योरेंस की कीमत पहले ही 20 फीसदी तक बढ़ा चुकी हैं और अगले तीन से छः माह में फिर से 20 फीसदी तक प्रीमियम बढ़ाए जाने के पुख्ता संदेश दे रही हैं। इंश्योरेंस विशेषज्ञों के मुताबिक लाइफ इंश्योरेंस कंपनियाँ टर्म इंश्योरेंस के लिए ग्राहकों से अधिक कीमत इसलिए वसूल रही हैं क्योंकि री इंश्योरेंस कंपनियों ने अपना प्रीमियम शुल्क बढ़ा दिया है। लाइफ इंश्योरेंस कंपनियाँ कई प्रकार के रिस्क कवर करने के लिए री इंश्योरेंस कंपनियों को प्रीमियम चुकाती हैं। अमेरिका ने 33 चीनी कंपनियों को काली सूची में डाला, विनाशकारी हथियारों के संबंध में कार्रवाई। कोरोना महामारी को लेकर अमेरिका के निशाने पर आए चीन की 33 कंपनियों और संस्थानों को काली सूची में डाल दिया गया है। ट्रंप प्रशासन ने कहा कि यह कार्रवाई चीन में अल्पसंख्यक मुस्लिमों की जासूसी में बीजिंग की मदद करने या विनाशकारी हथियारों और चीनी सेना से संबंध रखने के चलते की गई है। इस कदम से दोनों देशों में और तनाव बढ़ने का असर दिखा है।
इराक को आईएस के बारे में मिल सकती है अहम जानकारी, नासिर करदाश से पूछताछ शुरू। इराक के सुरक्षा बलों ने इस्लामिक स्टेट यानी आईएएस के आतंकवादी व उसके शीर्ष नेता नासिर करदाश से पूछताछ शुरू कर दी है। इराकी सुरक्षा बलों को उम्मीद है कि करदाश से आईएएस संगठन के बारे में कुछ अहम सुराग मिल सकता है। बता दें कि इराकी सुरक्षा बलों ने बुधवार को आतंकवादी करदाश को अपने कब्जे में लिया था। आईएएस सरगना अबू अल बगदादी की हत्या के बाद वह संगठन के शीर्ष नेता के रूप में कार्यभार देख रहा है। गैस लीक हादसे की पीड़ितों से मिलने के लिए चंद्रबाबू नायडू ने डीजीपी को लिखा पत्र, मांगी अनुमति। तेलुगु देशम पार्टी के प्रमुख एन चंद्रबाबू नायडू ने आंध्र प्रदेश के डीजीपी गौतम सवांग को पत्र लिखकर विशाखापट्टनम गैस त्रासदी पीड़ितों से मिलने की अनुमति मांगी है। उन्होंने सोमवार को हादसे के पीड़ितों से मिलने की इच्छा जताई है। बता दें कि कोरोना के कारण देश में लागू लॉकडाउन के चलते नायडू हैदराबाद में ही हैं। पूर्व मुख्यमंत्री सोमवार सुबह 10:35 बजे विशाखापट्टनम के लिए फ्लाइट लेंगे। इसके बाद वो आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती भी जाएंगे। भारत के खिलाफ नेपाल को भड़काकर अपने खेमे में करना चाहता है चीन, चल रहा है शातिर चाल। नेपाल ने अपना नया राजनीतिक नक्शा जारी कर भारत के साथ वर्षों से जारी बेहतर संबंधों को खराब करने का काम किया है। इसकी वजह से इस नक्शे में लिम्पियाधुरा कालापानी और लिपुलेख को नेपाल की सीमा का हिस्सा दिखाया जाना है। ये सरकार की तरफ से जारी किया गया है, इसलिए इसने कई सवालों को भी जन्म दिया है। इसमें सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि आखिर नेपाल ने इस तरह की कार्रवाई क्यों की है? क्या इसके पीछे चीन की कोई साजिश या दिमाग काम कर रहा है? विशेषज्ञों की माने तो इसके पीछे कहीं न कहीं ड्रैगन ही है, जो नेपाल से ये सब कुछ करवा रहा है। हर रोज़ सभी देश दुनिया की खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, जो आपको खबरों से डराता नहीं बल्कि सच्चाई से रूबरू करवाता है। तो चलिए दोस्तों, अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अलविदा।